दस्वी पास करके आईटी आईज में आने वाले छात्र छात्राओं को नेशनल ओपन स्कूल के माध्यम से आसानी से बारवी पास का सर्डिपिकेट भी मिल रहा है। इससे आपको आगे की पढ़ाई में और ज्यादा आसानी होगी। आपके लिए एक और महत्वकुन नेणे कुछ महिने पहले ही लिया गया है। अब हमारी सेना में आईटी आईज से टेक्निकल ट्रेनिंग लेकर निकले युवाओं की भरती के लिए विशेस प्रावधान है। यानि अब आईटी आईज से निकले युवाओं का सेना में भी उनको मोका मिलेगा। साथियों चौथी आउध्योगिक क्रांती इंडस्ट्री 4.0 इस दौर में भारत की सफलता में आउध्योगिक प्रशिक्षन समस्थानों आईटी आईज की भी बड़ी भूमी का है। बदलते हुए समय में नेचर अब जॉब भी बदल रहे हैं। इसलिए सरकार ने इस बात का विशेज ध्यान रखा है कि हमारी आईटी आईज में पढ़ने वाले स्टूडन्स को हर आधुनिक कोर्स की सुविधा भी मिले। आज कोडिंग से लेकर आर्टिफिशल इंट्रिजन्स, रोबोटिक्स, 3D प्रिंटिंग्स, ड्राउन टेकनोलोजी, टेली मेडिसिन से जुड़े अनेक कोर्स आईटी आईज में शुरू किये गए हैं। आप ये भी देख रहे हैं कि आज भारत की स्तरह रिन्योबल एनर्जी के ख्षेत्र में, सोलर पावर के ख्षेत्र में, इलेक्ट्रिक वेहिकल्स के ख्षेत्र में लीड ले रहा हैं। हमारी अनेकों आईटी आईज में इनसे जुड़े कोर्सिश शुरू होने से आप जैसे विद्यार्थियों को रोजगार के आउसर मिलने में और ज्यादा आसानी होगी। साथियों, आज देश में जैसे जैसे टेकनोलोजी का विस्तार हो रहा है।